इरान युद की टेंशन के बीच तुर्की के राश्पती ने नितनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुन्या का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनन की तरफ से हेजबुल्वा द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें या पर देखिये तबाह हो गई है एक रॉकेट आकर गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर हो आप देख सकते हैं या पर देखिये जैसे बम के दमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से घाडी में खेमें बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मॉस्ट पाफुल गृप बन रहा है इस ग्रूप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाय जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो अक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है तहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साथ लिया है क्या खाड़ी के सभी पावरफुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वार टेंशन कम करने का वादा भी किया है साओधी प्रिंस से मीटिंग के बाद एरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाड़ी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साओधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश एरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजए ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ड में फूर डालकर खुद को खलीवा साबित करने में लगा है इसराइल मेजाली मि जरूश्मेजी वुरूश्मे मिजिए ये धेलियु कुमतीं एनि जल्ग आसेंदी अरतिधना के लिए्टिए अर्टकर ये एले रहिंदेन होड़ के आसे इसका गुद्यर थाप्रेक्शन पर इसराइल जयसे घटल कर जो पस्ता डिक रहा है उतना ही वार जोन में उसे जटके लग रहे हैं इसराइल की दर्ती धर्रा रही है इसराइल के आसमान में बारूप का बवंदर उठ रहा है कभी रॉकेट अटैक तो कभी ड्रोन से मिसाईले फट रही है इसराइल के चप़े चप़े पर दुश्मनों के धमाते की चाप दिखाई देने लगी है लेबनान से लगी इसराइल के सरधी शेहरों में अब किसी को सलामत होने की गैरेंटी नहीं है मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दरजन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख स हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इस बुल्ला ने ने नेतनियाहू आर्मी के बड़े आफिसर को मार कर देहला दिया है इसराइल पोसिस की आलन ब्रिगेड की 5030 बाटालियन के साजट मेजर रोनी गणिजाते हिस बुल्ला के हमले में walे गये हैं 37 साल के मेजर गणिजाते लिबनान में हिस बुल्ला के कलाव जमίνी हमले में मारे गये हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है। अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले हैं। जिसमें एक एहमद मुस्तगा, अलहाज, अली और दूसरा मौम्मद अली हमदान बताये गया है। इसराइल के दोनों टॉप कमांडर अंटी टैंक पोर के कमांडर थे। दो टॉप कमांडरों की मौत का बदला लेने के लिए इस बुल्ला ने इसराइल कबरिस्तानों को भी बारूट से पाड़ दिया। जो अटेक हुआ है रॉकेट से उसको देखने आ रहे हैं। इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है। कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं। ब्राउन युनिवरस्टी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है। कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये हैं। अमेरिके हत्यारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोफ खाने के गोले, तोफों के लिए 36,000 राउंड गोला बारू, 20,000 M4A1 राइफले, 14,000 अंटी टैंक मिसाइले और 8,700 MK 82 500 पाउंड बंब शामिल हैं। इसराइल के लडाकू जैट हों या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे हैं। यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में हैं, हर तरफ से हैं, चाहे हत्यार हो, चाहे बाहूबल हो, चाहे आटम बम हो, इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सूपर पावर वो देगा, लेकिन युद्ध में कभी इसराइल को जुकने नहीं देगा। अमेरिका की यही गारंटी नेतनियाहू को सभी दुश्मनों से भिढने की पावर देती है। सूपर पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना उसकी जीत और वजूत दोनों के लिए जरूरी भी है। वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुरकी जैसे अभी को चौका दिया था। तबसे दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है। अब लगभग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है। इरान पर इस उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाग कर दुनिया को चौका दिया हो। लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिस्बुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है। इसरा पती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं। इधर इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है। जिसने पूरे मिडिल इस्ट में हलकम मचा कर रख दिया है। दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की भनक मिलन के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उल गई है। जरा देखे इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने क्या कहा है। यॉव गैलेंट का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है। सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है। माना जा रहा है कि यह हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुक्स पहुचाने के लिए हुँगे, तोकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेलशेत्र हैं। इसके अलावा इसराइल इरान के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है। पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील, उला दो इरान के आट्मी ठिकाने। लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है। दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में एरान में आय भुकम और परमानू बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है। इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बादचीत के दोरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाईल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा। अमेरिका इसराइल पर दबाव बना चुका है कि वो इरान के परमानू ठिकानों को तबाद नहीं करेगा। लेकिन जब से अमेरिका को खूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम कियाड में आटमी परिक्षन ही किया है। तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके आटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है। ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे हैं। अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था। इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया। भुकम का केंद्र कथित तौर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था। इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिगिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है। ऐसे अब दावे किया रहे हैं। भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अठकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है। दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनर्जी प्लांट के करीब था। भुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती है। ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर च यूनिट 9900 का वार प्लान इरान पर अद्रिश्य हमला। इसराइली सेहने ठिकानों को काफी नुकसान पहुचाया था। उस वक्त इसराइल का ये डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट स्लिंग सभी इरानी मिसाइलों को रोक नहीं पाये थे। लेकिन इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इर 9900 के कमांडर्स से बाच्चीत किये है। इसराइल के रक्षामंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है। कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ। अब सवाल उकता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमिटर गूरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा। क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है। इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है। लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान किया कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है। अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है। अगर इसराइल इरान को तबहा कर देता है तो इसराइल अगले दस सालों में पूरे मिडिलीस्ट में सूपर पावज़ा कर सकता है। अगर बन जाएगा।